नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मयूर और farming tech चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं एन पी वी के बारे में। यह एक विषाणु यानी वायरस होता है जिसका फुल फॉर्म है nuclear polyhedrosis virus N P V, जो जैविक खेती के लिहाज से बहुत ही फायदेमंद है। तो आज हम विस्तार से जानेंगे कि यह एन पी वी वायरस क्या है, कैसे काम करता है, इसके फायदे क्या है और किस प्रकार से इसे प्रयोग में लेना होता है। तो आखिर तक बने रहिएगा इस महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियां आपको आगे भी मिलती रहे। Nuclear polyhedrosis virus N P V, यह वायरस पर आधारित बहुत ही असरकारक जैविक कीटनाशक है जिसका प्रयोग हरी सुंडियां और विभिन्न प्रकार की फल छेदक सुंडियों को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। चने की हरी सुंडियों के लिए बना एन पी वी उसी हरी सुंडियों पर असरकारक होता है और तंबाकू कपास की सुंडियों के लिए उसी सुंडियों से रिलेटेड एन पी वी असरकारक होता है। एन पी वी एक जैविक कीटनाशक है और यह लिक्विड फॉर्म में मिलता है। अब उसका काम करने का तरीका देखें तो एन पी वी में वायरस कण होते हैं और फसलों में लगी सुंडियां एन पी वी के डायरेक्ट संपर्क में या फिर सुंडियों द्वारा एन पी वी ग्रस्त पत्तियां खाने से यह वायरस सुंडियों के शरीर में घुसकर तुरंत ही अपना एक्शन दिखाने लगता है। यह सुंडियों के अंदर ही अंदर विकसित होता है और इससे असरग्रस्त सुंडियां खाना पीना बिल्कुल ही छोड़ देती हैं। दो से चार दिनों के भीतर ही सुंडियों का शरीर भूरा सा और फूला हुआ टाइप का हो जाता है, यानी एन पी वी के असर से सुंडियों का पूरा शरीर फूलने लगता है और सड़ा हुआ सा दिखाई देता है और उसमें से व्हाइट कलर का पदार्थ स्रावित होने लगता है और आखिरकार सुंडियां अपना दम तोड़ देती हैं। एन पी वी से रोगग्रस्त और मरी हुई सुंडियां पत्तियों के किनारे या टहनियों पर उल्टी लटकी हुई देखने को मिलती हैं। अब एन पी वी का उपयोग, प्रयोग और डोज की बात कर लेते हैं। एन पी वी कपास, गोभी, टमाटर, मिर्च, भिंडी, मटर, चना, मूंगफली, तंबाकू और अन्य विभिन्न सब्जियों में लगने वाली विभिन्न प्रकार की सुंडियों को नियंत्रित करने के लिए बहुत ही असरकारक है। फसलों के ऊपर इसके प्रयोग के लिए बहुत ही कम मात्रा में एन पी वी फॉर्मुलेशन को लेना होता है। इसके प्रयोग से पहले क्या करना है, एक एम एल एन पी वी formulation को एक लीटर पानी में अच्छे से मिला देना है। अब इस एक लीटर बने घोल में से ढाई सौ से पाँच सौ एम एल मात्रा को प्रति हेक्टेयर के हिसाब से प्रयोग में लेना है।
एन पी वी का प्रयोग फसलों के ऊपर सिर्फ स्प्रे के रूप में ही करना होता है और ध्यान रहे कि एन पी वी का स्प्रे शाम के वक्त ही किया जाना चाहिए, क्योंकि इसका भी रीज़न है कि सूरज की किरणों में मौजूद अल्ट्रावायोलेट से एन पी वी वायरस पूरी तरह से निष्क्रिय हो जाता है और हरी इल्लियां और अन्य सुंडियां ज़्यादातर रात के समय ही ज़्यादा एक्टिव होती है, उसलिए शाम के समय एन पी वी का स्प्रे करना फायदेमंद होता है, जिससे अगले दिन सूरज के अल्ट्रावायोलेट लगने से पहले ही यह एन पी वी सुंडियों के शरीर में प्रवेश कर जाए और अपना असर दिखाना शुरू कर दे। और अगर एन पी वी का स्प्रे सुंडियों के लार्वा के शुरुआती अवस्था या अंडे देने की अवस्था पर किया जाए तो बहुत ही असरकारक और फायदेमंद होता है। और बारह से पंद्रह दिनों के अंतराल पर एन पी वी का दो से तीन स्प्रे कर देने से सारी सुंडियां पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। एन पी वी की अच्छी कार्यक्षमता के लिए उसके द्रावण में थोड़ा सा गुड़ भी मिलाया जा सकता है। एन पी वी की शेल्फ लाइफ लगभग एक साल तक की होती है। एन पी वी को कम रोशनी और कम टेम्परेचर वाली जगह पर रखा जाए तो उसे अच्छे से लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है। अब एन पी वी वायरस की कुछ इंटरेस्टिंग बातें जान लेते हैं। एन पी वी के प्रयोग से फसलों को, मित्र कीटों को और अन्य पशु पक्षियों और मनुष्यों को कोई भी नुकसान नहीं होता है, यानी हंड्रेड परसेंट जैविक है। एन पी वी से रोगग्रस्त सुंडी के शरीर से जो व्हाइट पदार्थ स्रावित होता है, उस पदार्थ के संपर्क में अगर अन्य सुंडी आ जाए तो उसे भी एन पी वी मार देता है। यह एन पी वी वायरस रोगग्रस्त सुंडी के अंडों से होकर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में भी प्रवेश कर जाता है। और एन पी वी के बारे में बहुत ही रोचक और इंटरेस्टिंग जानने लायक बात यह है कि अगर एन पी वी से रोगग्रस्त इल्ली को अगर कोई पक्षी खा ले तो उस पक्षी को कोई भी नुकसान नहीं होगा। और यह एन पी वी वायरस पक्षियों के मलमूत्र के जरिए होकर बाहर आ सकता है। उस पक्षी द्वारा किए गए मलमूत्र के संपर्क में अगर कोई अन्य सुंडी या इल्ली आती है तो उस सुंडी को भी एन पी वी लग जाएगा और वो मर जाएगी। है ना इंटरेस्टिंग? यानी एन पी वी लगे पत्तियों को सुंडियाँ खाती है या फिर जरा सा भी उसके संपर्क में आती है तो समझो कि उस सुंडी या इल्ली का मरना तय है, उसे कोई नहीं बचा सकता। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि एन पी वी वायरस के बारे में यह जानकारी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी और आपके लिए उपयोगी भी बनी रहेगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक देते ही जाइएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय किसान, जय हिंद।